हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है पनीर चिल्ला बनाने की। सो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो, इस पनीर चिल्ले को बनाने के लिए सबसे पहले हमने ली थी एक कटोरी मूंग दाल, जिसे हमने भिगो के रख लिया है कम से कम एक घंटे के लिए। इसके बाद इसे डालेंगे एक मिक्सिंग जार में, जिसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, यानी दो से तीन चम्मच के करीबन, और डालेंगे एक बड़ी हरी मिर्ची। आप चाहें तो मिर्ची थोड़ी सी कम भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही हमने लिया है थोड़ी सी कसी हुई अदरक। अब हमें इन सबको अच्छे से पीस लेना है। अब इसका फाइन बैटर बन के तैयार है। ये बैटर बहुत ही स्मूथ होना चाहिए। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये लग रहा है थोड़ा सा गाढ़ा। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा नमक और एक चौथाई चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर। इस बैटर को अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर नीड के अकॉर्डिंग मैंने इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड किया था, यानी करीबन एक चम्मच। सो इसी के साथ हमारा बैटर बन के रेडी है। अब बैटर बनाने के बाद बारी आती है स्टफिंग की, जिसके लिए हमने लिया है एक कटोरी क्रम्बल पनीर। उसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कद्दूकस की हुई गाजर और थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च यानी कैप्सिकम। साथ ही लेंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची, हरा धनिया। मसालों में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसी के साथ बनके तैयार है हमारी स्टफिंग। अब चीला बनाने के सबसे पहले हमने हीट किया है नॉनस्टिक तवा को। उसमें करेंगे हम थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड। आप चाहें तो यहाँ पर लोहे का तवा भी ले सकते हैं। अब इस तवे पे हमें स्प्रेड करना है बैटर को, जिसे हमने एक बड़े चम्मच में लिया है, और उसी चम्मच से हमें इसे राउंड घुमाते हुए जाना है और फैलाना है। यहाँ पे हमें कोशिश करनी है कि चिल्ला बहुत ज़्यादा मोटा ना हो, पतला ही हो। और इस तरीके से बैटर को स्प्रेड करने के बाद उसे पकने देंगे कम से कम एक से दो मिनट के लिए, जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। और उसके बाद मैं इस पर स्प्रेड कर रही हूँ थोड़ा सा बटर यानी मक्खन। आप चाहें तो मक्खन लगाने के बाद इसे फ्लिप भी कर सकते हैं। अब बारी आती है इस पर स्टफिंग डालने की। स्टफिंग डाल के हमें अच्छे से फैला लेना है। और जब हमारा चिल्ला अच्छे से बन के तैयार हो जाए, हमें गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है, क्योंकि गैस की फ्लेम ऑफ करने के बाद चिल्ला आसानी से निकलने लगेगा। अब इसे साइड से छुड़वाते हुए हमें इसे फोल्ड कर देना है और इसी के साथ बन के तैयार है हमारा क्रिस्पी पनीर चिल्ला।
सो एंजॉय कीजिए इस गर्मा गर्म चिल्ले को हरी चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ में। So I hope you enjoyed my today's recipe and thanks for watching my video.